फ्रेंड, Jet Airways के बंद होने के बाद जेट के कर्मचारियों में से एक कर्मचारी ने Supreme Court का दरवाज़ा खटखटाया है। मामला ये है कि जेट का ये कर्मचारी Jet Airways के बंद होने के बाद नौकरी की तलाश में है, लेकिन जेट के इस कर्मचारी को अभी तक किसी अन्य एयरलाइन कंपनी ने नौकरी पर नहीं रखा है। ऐसे हालात में इसको अपना गुजारा करने के साथ साथ अपनी पूर्व पत्नी का मेंटेनेंस कॉस्ट भी देना था, जिसमें वह अपने इस हालात के चलते नहीं दे पा रहा है। और इसके लिए इस कर्मचारी ने Supreme Court से ये दरख्वास्त लगाई है कि उसके द्वारा दिए जाने वाले मेंटेनेंस कॉस्ट को माफ़ किया जाए, क्योंकि इसकी पत्नी पहले से ही पढ़ी लिखी है और वह स्वयं नौकरी न करके केवल पति के मेंटेनेंस कॉस्ट के भरोसे ही बैठी है। आपको बता दें कि सीआरपीसी की धारा 125 के तहत तलाक देने के बाद पति के द्वारा मेंटेनेंस कॉस्ट देने का प्रावधान होता है। इस धारा के अनुसार यदि पति स्वस्थ है तो मान लिया जाता है कि वह पैसे कमाने के लायक है और ऐसे हालात में मेंटेनेंस कॉस्ट देना पड़ता है। तो फ्रेंड, जेट का ये कर्मचारी अपने मौजूदा हालात के चलते आज Supreme Court में दरख्वास्त लेके पहुंचा है कि उसके ऊपर से मेंटेनेंस कॉस्ट का बर्डन हटा दिया जाए। फ्रेंड, Jet Airways के इस कर्मचारी के साथ साथ Jet Airways के अन्य बीस हज़ार कर्मचारियों के सामने अपनी रोजी रोटी का संकट उस समय आ गया था जब Jet Airways सत्तर अप्रैल से बंद हो गई थी और तमाम कोशिशों के बाद भी अभी तक ये चालू नहीं हो पाई है।